Welcome to Blade Learner K twelve. आज हम Agriculture पार्ट सेवन पढ़ेंगे, जिसमें हम मेजर क्रॉप कैटेगरी में oil seeds, groundnut, rape seeds, mustard, sesamum, तिल, Linseed, कैस्टर सीड के बारे में पढ़ेंगे। आपके चारों तरफ हरे भरे खेत दिख रहे होंगे। Agriculture फील्ड। अगर आप इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखे हैं, पहले उसे देखें, फिर इस वीडियो को देखें। For getting hand written notes please join our Telegram channel. अगर आपके पास Telegram चैनल नहीं है तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उस पर क्लिक करके Telegram चैनल डाउनलोड कर सकते हैं। पूरे देश का 12% crop area oil seed cover करता है। मेन ऑयल सीड जो इंडिया में प्रोड्यूस किया जाता है, Groundnut, mustard, कोकोनट, Sesamum, तिल, soybean, castor seed, cotton seed, linseed, sunflower. इसको हम खाना बनाने में यूज करते हैं, कुकिंग मीडियम में इसका यूज किया जाता है। इससे हम साबुन बनाने में, कॉस्मेटिक आइटम्स बनाने में एंड ऑइंटमेंट्स में यूज किया जाता है। Groundnut खरीफ क्रॉप है जो कि half of major oil seed production country wise cover करता है। देखिए ये Groundnut, मूंगफली। क्लाइमेट जहां पे ज्यादा बर्फबारी होती है वहां पे आपको उसे ग्रो करने में प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसको ग्रो होने के लिए सबसे पहली बात सैंडी सॉइल चाहिए। अगर आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नॉर्थ में चले गए और वो भी विंटर सीजन में, वहां पे आपको इसे ग्रो करने में प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए it's highly advisable not to grow this crop in winter season in north of Tropic of Cancer. It raised as पूरे इंडिया में एज ए खरीफ क्रॉप इसे ग्रो किया जा सक किया जाता है। ठीक है, Raised as rabi crop, more than 90% kharif crop grow किया जाता है, कुछ परसेंट बच जाता है जो रबी क्रॉप भी ऑक्यूपाई करता है। देखिए कहाँ कहाँ, पैरेलल मैप में भी देखते रहिए। Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Odisha, area wise Gujarat first rank पे है, followed by Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka and Maharashtra. Production wise देखें, गुजरात फर्स्ट रैंक पे है, followed by Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka, Maharashtra. Rapeseed and mustard ये आपको इमेज में यहाँ पे दिख रहा होगा। उसके क्लाइमेट की बात करें, जैसे गेहूं को ओनली कूल क्लाइमेट पसंद है, वैसे ही Rapeseed एंड mustard को भी कूल क्लाइमेट पसंद है। बर्फबारी होने से इस क्रॉप को हानि हो सकती है। ये रबी क्रॉप, रबी क्रॉप सीजन में ग्रो किया जाता है। देखिए यूपी, राजस्थान मेन प्रोड्यूसर है। ये दोनों स्टेट मिलके 60% of countries rapeseed and mustard production को कवर करता है। Area wise as a percentage of total area UP first position पे है, उसके बाद हरियाणा, एमपी, राजस्थान ये सभी आते हैं। Production wise, in terms of production as percentage of total production under it, Rajasthan top पे है, followed by Uttar Pradesh, UP, MP, Haryana. Sesamum तिल के बारे में पढ़ेंगे। भारत अपना प्यारा भारत पूरे विश्व का 1/3 तिल का प्रोडक्शन करता है। अपना भारत जो है पहले स्थान पे है in the world area wise. इसको हम पूरे भारत में लाइट सॉइल पे ग्रो करते हैं। दक्षिणी भारत में, साउथ इंडिया में as a rabi crop grow किया जा, किया जाता है। उत्तरी भारत में, नॉर्थ इंडिया में एज ए खरीफ क्रॉप इसे ग्रो किया जाता है। मेन प्रोड्यूसिंग स्टेट्स के बारे में बात करें, ये कर्नाटका, ओडिशा, गुजरात आता है।
Linseed, ये आपको इमेज में Linseed दिख रहा होगा। अपना भारत जो है पूरे विश्व का 10 प्रतिशत, टेन परसेंट प्रोडक्शन कवर करता है। एरिया वाइज यदि बात करें तो इंडिया फर्स्ट पोजीशन पे है पूरे वर्ल्ड में Linseed के प्रोडक्शन में। कौन कौन सा मेन प्रोड्यूसिंग स्टेट्स है भारत का? यूपी, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र, एमपी। देखिए कैस्टर सीड, कैस्टर सीड में क्या है, इंडिया 20% ऑफ वर्ल्ड प्रोडक्शन को कवर करता है। ये इमेज है कैस्टर सीड का। एरिया वाइज भारत जो है वो फर्स्ट पोजीशन पे स्टैंड करता है। इसको हम मिक्स क्रॉपिंग में ग्रो करते हैं, एक क्रॉप को दूसरे क्रॉप के साथ मिक्स करके ग्रो करते हैं। कहां पे? Tropical and sub tropical climate में। भारत में ऑलमोस्ट सारे ही ट्री, सारा tree, all tree under this crop is rainfed. Rainfed मतलब बारिश के पानी पे डिपेंडेंट है। रेज्ड एज रबी क्रॉप कहां पे? नॉर्थ इंडिया में। खरीफ क्रॉप कहां पे? साउथ इंडिया में। कुछ स्टेट्स हैं मेन प्रोड्यूसिंग स्टेट इसके, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटका, Gujarat, Tamil Nadu. Thank you, all the best.